स्थिरमति हो जाओ और तुम पाओगे कि तुम अपने भीतर उतरना शुरू हो गए। लहर विज्ञान अध्याय दो। स्थिरमति हो जाओ और तुम पाओगे कि तुम अपने भीतर उतरने शुरू हो गए। तुम रोज सवाल पूछते हो, बाबा अपने भीतर कैसे उतरे? ये सूत्र आ गया आपका, स्थिरमति हो जाओ और तुम पाओगे कि अपने भीतर उतरना शुरू हो गया। स्थिरमति कैसे हो? क्रिया योग करो, दबा के क्रिया योग करो, कूड़ा कचरा बाहर निकल जाएगा। एक वक्त ऐसा होगा जब तुम कूड़े कचरे से विहीन खाली चेतन मन रह जाओगे। उसे स्थिरमति कहते हैं। इसलिए मैं कहता हूं पहले क्रिया योग। क्रिया योग में कैथार्सिस, और जब तुम खाली हो जाओ तो फिर ध्यान, यानी कुछ नहीं करना, आराम से बैठ जाओ, सुखपूर्वक बैठ जाओ, सुखपूर्वक आसन में बैठ जाओ। शरीर को तंग नहीं करना, क्योंकि शरीर ना तो तुम हो, इसको परेशान नहीं करना। इसने तुम्हारा कुछ बिगाड़ा भी नहीं, यह तुम्हारे लिए रथ का काम करेगा, अपने गंतव्य तक पहुंचाने में मदद करेगा। बाबा आपने कहा कि तीसरे नेत्र पर ध्यान करने से ऊष्मा ज्यादा पैदा हो सकती है, ज्यादा ध्यान करने से यह भ्रष्ट भी हो सकता है, इसलिए तीसरे नेत्र पर ध्यान एकत्रित ना करें। फिर हम क्या करें?
तीसरे नेत्र पर ध्यान एकत्रित न करेंगे तो तीसरा नेत्र जागृत कैसे होगा? सुनिए, अनुभव न होने के कारण, सिर्फ शास्त्र पढ़ के व्याख्यान देने के कारण बहुत सी गुंडियां खुलती नहीं। तीसरे नेत्र पर कंसंट्रेशन करो, तुम्हारे आचार्य कहते हैं, और तीसरा नेत्र खुल जाएगा। तुम बुरी तरह पिटोगे, इतनी ऊष्मा इकट्ठी हो जाएगी। बहुत से लोग मैंने देखे हैं पागल होते, पागल खानों में बंद होते और मरते। हमारे शहर में एक अध्यापक थे, ओशो आश्रम में वस्त्र बदल के आए थे, गेरुआ, ध्यान करते थे तीसरे नेत्र पे। मैंने उसे बहुत बार कहा, कृष्णलाल क्षमा करना, गलती से नाम ले दिया गया, लेकिन उससे गुजरे भी बीस साल से ज्यादा हो गए। कृष्णलाल तुम इतना तीसरे नेत्र पे ध्यान ना किया करो, यह फट जाएगा। लेकिन वो नहीं माना, हमारे गुरु का आदेश। मैंने कहा तो फिर करो। और एक दिन सुबह खबर मिली कि कृष्णलाल जी चले गए। टीचर थे, गले में माला डाल रखते, गुरु से पूछ तो लिया होता कि हम इतनी देर तक ध्यान करते हैं, कर सकते हैं। कभी भी आज्ञा ना देते ओशो। ओशो कहते यथा योग्य व्यवहार, थोड़ा थोड़ा इंस्टॉलमेंट्स, कई बार बैठो, कई बार ध्यान करो, लेकिन इतनी गरमाइश ना पैदा करो कि वह भ्रष्ट हो जाए। चला था परमात्मा को पाने, चला गया मृत्यु की गोद में। ऐसे बहुत से लोग हैं जिनकी मृत्यु का कारण नहीं पता चलता, लेकिन तुम्हें नहीं पता उनकी मृत्यु के कारण ये ऊट पटांग साधनाएं होती हैं जो तुम यूट्यूब पे देखकर करने लग जाते हो, या किसी नीम हकीम खतराए जान ने तुम्हें बतला दिया और तुमने वैसे ही करना शुरू कर दिया। सावधान, मूर्ख नहीं थे ये लोग जो कहते थे पहले गुरु को तलाशो, फिर गुरु जो कहे वैसा करो, जिम्मेवारी उसकी है। अब जिम्मेदारी किसकी? यूट्यूब तो जिम्मेवारी लेता नहीं, और यूट्यूब के ऊपर बोलने वाला भी जिम्मेदारी नहीं लेता। आप कहते हैं बाबा ज्यादा ध्यान ना करो, भ्रष्ट हो जाएगा, फिर क्या करें? हमारे अनाहद नाद शुरू हो गया है, बड़ा प्यारा लगता है, लेकिन बार बार ध्यान जाता है तीसरे नेत्र पर, डर लगता है। अब तो बहुत दिनों से सोचने लगा हूं कि अनाहत नाद बंद ही हो जाए तो बढ़िया, लेकिन मेरे कहने से बंद नहीं होता। मुझे क्या करना चाहिए? तुम बिल्कुल सही रास्ते पे हो, तुम्हें कुछ नहीं करना चाहिए। अनाहत नाद की मेरी video सुनो, उसमें मैंने स्पष्ट बोला है, जब अनाहत नाद शुरू हो जाए तुम्हारे भाग्य उदय हो गए। बस अब तुमने कुछ नहीं करना है, अब परमात्मा कर लेगा, जो करेगा परमात्मा कर लेगा। तुम्हें कुछ करने की आवश्यकता नहीं, तुम अपने जीवन का भार उसके हाथों पे सौंप दो। ध्यान से समझिएगा पूरी प्रक्रिया को। बहुत से लोग हैं जो इन साधनाओं में जुटे हुए हैं, गलत केंद्रों में जाके उनके खुद के तीसरे नेत्र न जागृत हुए हैं, ना ही अनाहद नाद शुरू हुआ है। हैरानी की बात है, जिनके अनाहत नाद शुरू नहीं हुआ वो अनाहत नाद पर लंबे चौड़े प्रवचन कर रहे हैं। जिनको उस ईश्वर के रस का पान नहीं हुआ वो ईश्वर के रस पे बोले जा रहे हैं। बस इसे ही कलयुग कहते हैं। देखा है नहीं, प्रचार करना शुरू कर दिया। इसलिए मैंने बहुत बार कहा कि बिना देखे प्रचार करना, इससे बड़ा पाप कोई नहीं। तुमने उसका एक बूंद भी नहीं चखा और उसके बारे में व्याख्यान बड़े बड़े करने शुरू कर दिए, सिर्फ इस लालच के कारण कि मेरा नाम हो जाए, मेरे चैनल को व्यूज ज्यादा आने शुरू हो जाएं। मुझे भी बहुत भगतजन ऐसी राय देते हैं, बाबा ऐसे कर लें, ऐसे कर लें, ज्यादा व्यूज आएंगे। क्यों भाई?
मुझे ज्यादा पता है क्या करना है, तुम सिर्फ सुनो, तुम अपने आप को बदलो, दूसरों की चिंता मत करो। जो तुम्हें बहुत बढ़िया लगता है प्रवचन, वह अपने विशेष मित्र को फॉरवर्ड कर दो। जो तुम्हें ही अच्छा नहीं लगा उसे फॉरवर्ड मत करो। अब सुनिए, आपकी घुंटी में खोले देता हूं, ये भी सुन लेना। और एक मेरी video है वास अनाहत नाद, पौने दो घंटे की video है, वो अगर नहीं सुनी तो जरूर सुन लेना। जिनके भी अनाहत नाद शुरू हुआ है, डॉक्टर्स कहते हैं ये टिनिटस की बीमारी है। चलो टिनिटस की बीमारी है, लेकिन इस video को अवश्य सुन लेना, तुम्हारे बहुत से पर्दे खुलेंगे। बहुत से डॉक्टर मेरे पास आए हैं जो कहते हैं हमने तो इलाज कर लिया, ये बंद नहीं होता। मैंने कहा यह टिनिटस है ही नहीं, यह अनाहत नाद है, ये भीतर की वो आवाज़ है जो तुम्हारे अंतस पहलू में गूंजती है और बाहर तक फैलती है, और सारे संसार के कण कण में यही आवाज़ है। जेता किता तेता ना, बिन नामे नाही को था। कोई जगह ऐसी नहीं जहां ओंकार का नाद नहीं होता। वह ओंकार का नाद थोड़ा सा कहीं झिलमन झिलमन झिंगुर की आवाज, कहीं ओंकार की आवाज, रूप बदल सकती है लेकिन आवाज उसी खलक की है। खालक खलक खलक में खालक। यह सृष्टा सृष्टि के भीतर और सृष्टि सृष्टा के भीतर, क्रिएटर क्रिएशन में और क्रिएशन क्रिएटर में। यह बड़ा उल्टा पुल्टा मसला है। और तुम चाहते हो हर बात को समझ लेना और हर बात समझ में आएगी ना। इसलिए मैं तुमसे पहले ही कह देता हूं कि जब भी तुम किसी संत को सुनो, अपनी खोपड़ी को एक तरफ रख देना, क्योंकि खोपड़ी का विषय है नहीं। संसार की बातें सीखनी हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, जोलॉजी हो, बॉटनी हो, एनाटॉमी हो, फिजियोलॉजी हो, इकोनॉमिक्स हो, सिविक्स हो, पॉलिटिकल साइंस हो, तो खोपड़ी को रख लेना, फिर ये खोपड़ी में ही समझाएगा।
लेकिन अगर आध्यात्मिक की बात खोपड़ी रखे रखे सुन ली तो कुछ पल्ले नहीं पड़ेगा, वर्ण तर्क पे तर्क। ऐसे ही तो खिलाड़ी हैं जो बेतुका कमेंट्स देते हैं, उन्होंने कभी साधना नहीं की। कभी किसी मार्क्स ने कहा होगा परमात्मा नहीं है, कभी किसी नीत्शे ने कहा होगा गॉड is dead, कभी किसी चारवाक ने और नास्तिक ने कहा होगा परमात्मा नहीं है। इन्होंने खंगाला नहीं, इन्होंने जाना भी नहीं, खंगाल सकते भी नहीं। उसका मेजरमेंट इतना विशाल है, वह इतना फैलाव में फैला हुआ है कि इतनी दूर तक जाने की आप सोच भी नहीं सकते। कितनी बड़ी से बड़ी टेलीस्कोप बना लो। अभी हमने जेम्स वेब टेलीस्कोप बनाया, लेकिन वो भी काफी काफी दूर उरे तक रह जाता है, वो भी पार नहीं जाता, ज्यादा से ज्यादा दूसरे ब्रह्मांड तक जाता है वो, उसके आगे क्या है? तो एक दिन तुम्हें मानना पड़ेगा कि बस जितना दिखाई पड़ता है उतना ही है। बुद्ध की तरह है, हर चीज समझ में नहीं आएगी, बुद्ध ने समझ लिया था। और बुद्ध ने यह भी समझ लिया था कि परमात्मा क्योंकि समझ में नहीं आएगा और व्यक्ति की बुनियादी जरूरत सुख है। भूखा आदमी ढूंढता है पेट भरने का साधन, भोजन, और वह बातें करता है उपनिषद की। अब आचार्यों को लालच तो है बड़े प्रतिष्ठान खड़े करने के, और बात करते हैं परमात्मा की, चर्चा करते हैं कृष्ण की, उपनिषद की। इच्छा इनकी है कि हम, हमारा नाम अमर रह जाए। किसका नाम अमर रहा है यहाँ? कोई एक तो गिना दो। और अगर नाम अमर हो भी जाएगा तो तुम्हें क्या मिलेगा? तुम तो गए। मैंने कल ही बोला था, कृष्ण की तुम पूजा करते हो, इससे कृष्ण को कोई फर्क नहीं पड़ता। कहाँ है कृष्ण? फिर इन धंधाखोरों ने ये कहते कृष्ण आएंगे, कलयुग में आएंगे और नया रूप धर के आएंगे।
नए नए पागलपन गढ़ लेते हैं, क्योंकि जवाब जो देना होता है, अगर ये कहें कि हमें मालूम नहीं, जबकि बात इस बात पे खत्म हो जाती है अगर ये कह दें कि हमें मालूम नहीं, क्योंकि खोपड़ी में कभी समुद्र समा नहीं सकता। इसलिए हाथ जुड़ा लो, इस पे बात ना करो, बात करो तुम्हारी बुनियादी जरूरत की, और तुम्हारी बुनियादी जरूरत है सुख। तुम सभी सुख ढूंढने में लगे हो। तुम सच क्यों नहीं बोलते हैं? तुम झूठे हो। तुम सच बोलो कि हमें जरूरत है सुख की, हम दुख नहीं चाहते। और सुख भी निरंतर धारा प्रवाह, अखंड, जो टूटे ना। बिल्कुल तुम्हारी यही इच्छा है। कभी एकांत में बैठ के सोचना कि तुम्हारी असली इच्छा क्या है, क्यों तुम इतनी आपाधापी कर रहे हो, क्यों बार बार प्राइम मिनिस्टर बनना चाहती हो, क्यों चीफ मिनिस्टर बनना चाहते हो, क्यों संसार के सर्वश्रेष्ठ धनपति होना चाहते हो, क्यों चाहते हो परम विद्वान होना, क्यों चाहते हो कि तुम्हारा नाम किताबों में छपा रहे, क्यों चाहते हो जबकि तुम तो नहीं रहोगे। कभी एकांत में बैठ जाना, अकेले कमरे में बंद कर लेना, अपने भीतर जाके सोचना कि आखिर मुझे चाहिए क्या। तुम हैरान रह जाओगे कि अब तक की जिंदगी भटकन में बेकार गंवा दी। चाहिए तो हमें खुशी जिसकी अखंड धार कभी टूटे ना, जो कांस्टेंट हो, जो अखंड भीतर को तृप्त करते हैं, वो खुशी चाहिए। फिर किसने कह दिया धन में मिल जाएगा, या धनपतियों ने अच्छी पोशाक पहन ली सोने की और तुमने सोचा कि यह बड़ा सुखी है, उससे पूछा नहीं तुमने? कभी उससे भी पूछ लो जाके। मैं गुलजारी लाल नंदा के पास जाया करता था कभी कभी। दो बार प्राइम मिनिस्टर रहे। जब मैं पहली बार उनके पास गया, इतने विनम्र व्यक्ति राजनीति में आ कैसे गए, अजूबे की बात है। इतने दयालु स्वभाव के, इतना अमृत झरता था उनके पास बैठ के।
और जब मैं पूछते पुछाते गया, उनके सामने गया, तो वो खड़े हो गए। वो उठे, मैं बच्चा था, वो वृद्ध थे। उठ के वो झुके और उन्होंने मेरे पांव के हाथ लगा दिया। मैं तो घबराया, मैंने कहा क्या कर रहे हो जनाब, मैं आपके दर्शन करने आया हूं, तुमने गलत पहचाना होगा। तो इनको एक शब्द आज भी मेरे दिमाग में गूंजते हैं। उन्होंने मुझे कहा, महात्मा जी, जिस दिन तुम अपने आप को पहचान लोगे उस दिन तुम्हें मेरा ये कृत्य सही मालूम पड़ेगा। समझ तो मुझे तब भी नहीं आया, लेकिन फिर समझ आया। जब बोधि हुई उसके बाद अपने अंतस में गया, पुराने जन्मों में गया, तो मुझे समझ आया कि मैं कौन था। और जैसे ही इस बात की समझ आई वैसे ही इस बात की भी समझ आई कि Gulzari Lal Nanda was a enlightened person. और मेरी दृष्टि में इस गद्दी को सुशोभित करने वाला एकमात्र व्यक्ति था जो एनलाइटेंड था, वह था गुलजारी लाल नंदा। लोग सोचते नहीं कि इतना सब्र सबूरी अकारण नहीं आया करते हैं, ये चूक जाते हैं। इतना सब्र, इतनी सबूरी, इतने बड़े ओहदे पे बैठे हुए किराया देने से लाचार जो व्यक्ति हो जाता है, अकारण इतनी सबूरी नहीं आया करती, कोई ना कोई कारण है। कारण ये था, मुझे बाद में समझाया, ये मेरे पिछले जन्म के शिष्य रहे, प्रिय शिष्य रहे। खैर मैं बात को आगे बढ़ाऊं। जैसे ही अनाहत नाद की गूंज शुरू हो गई, तुम्हारे भीतर भीना भीना रस आना शुरू हो जाएगा और तुम चाहो ना चाहो ये कभी बंद नहीं होगा, चौबीसों घंटे चलता रहेगा। तुम सो जाओगे ये बंद नहीं होगा। ये मत समझना अनाहत नाद जिसके शुरू हो गया है, जब तुम सो जाते हो तो ये बंद हो जाता है। नहीं नहीं, यह तो ऐसा तत्व जो तुम्हारे भीतर विद्यमान है, जो कभी सोता नहीं, वहां से आती है ये आवाज।
जागत है जो दिन रैन, जो रात को भी जागता है दिन को भी जागता है, उस अस्तित्व की आवाज है ये, वहां से आती है, जिसको तुम साक्षी भी कह देते हो, उसकी आवाज है ये। और कहीं चले जाओ संसार में, यही आवाज तुम्हें गुंजायमान होती प्रतीत होगी सब जगह। एक डॉक्टर मेरे पास आ गए, मुझे कहती है टिनिटस है। मैंने कहा अगर ये टिनिटस है तो सारी सृष्टि को टिनिटस हुआ है। उसके बाद मेरे पास नहीं आए, वो समझ गए कि ये आवाज सर्वव्यापक है, सारी सृष्टि को टिनिटस की बीमारी है। कहीं चले जाओ, ब्लैक होल में मैं गया, वहां भी यही आवाज पाई। और तुम रात के सन्नाटे में खेत खलिहान में चले जाना, जमींदार तो अच्छी तरह से जानते होंगे, किसान तो, तुम अपनी छत के ऊपर चले जाना, सांझ ढलते ही, रात होते ही, जब ठहर जाता है सब, तो तुम्हें ये आवाज स्पष्ट सुनाई पड़ती है। ये आवाज किसकी है, कौन बजा रहा है ये, इसलिए इसको अनस्ट्रक्चर्ड साउंड कहते हैं। अनाहत नाद। आहत नाद होता है जो दो चीजों के टकराव से बनता है। अब मैं बोलता हूं, ये दो चीजें टकरा रही हैं, जीवा टकरा रही है। आप शायद जानते नहीं, ये जो आवाज आती है, इस आवाज के आलने में 20 यंत्रों को काम करना पड़ता है, इसलिए बोलने में इतनी शक्ति व्यय होती है, इसलिए मौन का इतना महत्व है। ये 20 तत्वों की जो शक्ति खर्च होती है वो बच जाती है आपके मन से। इसलिए सियाने कहते हैं, जरूरत पड़ने पर ही बोलो, अन्यथा न बोलो। ये फालतू की बकवासें करने का कोई फायदा नहीं होता। महात्मा गांधी शैतान थे, महात्मा थे, कुछ भी थे, वो गए, तुमने क्या लेना है? तुम काम की बात करो, लेकिन इनके पास काम की बात है ही नहीं। जो बकवास है वो करते रहेंगे।
किसी तरह अपने मन की लालसा भी तो पूरी करनी है, लेकिन ये जानते नहीं कि मूर्ख यह जन्म फिर न मिलेगा। यह बाजी हाथ से गई तो गई, आछे दिन पाछे गए, गुरु से किया ना हेत। वह जो गुरु आपके भीतर बैठा है, जिसकी बात ये लोग करते हैं उपनिषद में, कृष्ण की गीता में रोज समझाते हैं। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। मैं ये गुरुजन से कहता हूं, दूसरों को उपदेश देने के बजाय स्वयं का आपा सुधार लो। तुम्हें भी जन्म किसी कारण से मिला है, तुम्हें भी जन्म किसी हेतु से मिला है, और तुम बोलने का अधिकारी तभी होगे जब तुम उस तत्व में जाके विलीन हो जाओ। उससे पहले तुम्हारी आत्मा ही तुम्हें कोसेगी कि ये क्या कर रहे हो, तुमने जाना तो है नहीं। फिर ये लोग एक नया प्रपंच रचते हैं, एनलाइटनमेंट ही नहीं है, वही मार्कस वाला परमात्मा ही नहीं है, वही नीचे वाला था तो लेकिन मर गया, वही चार्वाक वाला, वही नास्तिकों वाला। तो नास्तिकता में सिर्फ थोड़ा सा टर्न हुआ है एंगल का, है ये नास्तिक है, ये खुद को आस्तिक न समझे। मैं इनके भीतर शुगर के भीतर लिपटी हुई कनीन को अच्छी तरह से जानता हूं। तुम धन्य बाकी हो अगर तुम्हारे अनाहत नाद की आवाज शुरू हो गई है। यह कोई बीमारी नहीं है। कुछ मसलों में जब बीमारी हो सकती है तो डॉक्टर को निरीक्षण करवा दीजिए, लेकिन बीमारी निकलेगी नहीं। प्रायः यह बीमारी नहीं होती, यह अस्तित्व की आवाज है। और यह टिनिटस की बीमारी तो सारे अस्तित्व को है। कहीं भी चले जाओ, दूर दराज के क्षेत्रों पे, ग्रहों पे उतर जाओ, मंगल पर बस्तियां बसाने वालों, वहां भी तुम यही आवाज सुनोगे। कहीं चले जाना, ये आवाज तुम्हारे पीछा करेगी तुम्हारे। अजीर उठ कर अब कहाँ जाएगा, जहां जाइएगा हमें पाइएगा, अजी रूठ कर अब कहाँ जाइएगा, जहां जाइएगा हमें पाइएगा। जहां जाओगे हमें पाओगे। मैं ही मैं हूं सब जगह। ये आवाज हर तरफ इसका बोलबाला है। अस्तित्व को बीमारी नहीं है टिनिटस की, ये बात समझ लेना। अब हम आगे बढ़ते हैं। अनाहत नाद शुरू हो गया तो तुम पाओगे बरबस ही तुम्हारा ध्यान तीसरे नेत्र पे लगना शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि हमारे शरीर में एक स्थान ऐसा है जो खींचता है ध्यान को। कौन सा? तीसरा नेत्र। तीसरा नेत्र तुम्हारे ध्यान को खींचता है। बरबस ही जब तीसरा नेत्र उस नाद को खींचेगा तो उसको खींचने देना, उसको रोकना मत, वह स्वाभाविक है। लेकिन मैं क्या कहता हूं? मैं कहता हूं जबरदस्ती मत लगाना। अभी नाद शुरू नहीं हुआ, लोग बैठ जाते हैं, कागज चिपका लेते हैं, एक बिंदु के ऊपर गोलाकार काला धब्बा लगा देते हैं, उसकी तरफ लगातार झांकते हैं, तीसरे नेत्र पे झांकते हैं, कॉन्सेंट्रेट करते हैं। ये तो वही बात हो गई जैसे तुम धूप को कॉन्वेक्स लेंस के द्वारा कॉन्सेंट्रेट करके एक बिंदु पे ले आते तो फिर क्या होगा? आग लगेगी। इससे रोकता हूं मैं तुम्हें, अन्यथा उस धूप में जिसने कन्वेक्स लेंस ने जिसको आग में बदल दिया, उसमें तुम सारे दिन फिरते हो, कहीं आग लगती? तुम धूप में सारे दिन चलते हो, फिरते हो, सारे काम करते हो, कभी आग लगी नहीं लगती। क्यों? क्योंकि तुमने उस धूप को कॉन्सेंट्रेट नहीं किया।
इसी तरह जब तुम शक्ति को कॉन्सेंट्रेट करते हो तीसरे नेत्र पे, तो आग लगती है और यह आग तुम्हें भस्म बनाती है, भ्रष्ट हो जाएगा, विस्फोट होगा, तुम ना घर के रहोगे ना घाट के रहोगे। इसलिए मैं तुम्हें सावधान किया, तीसरे नेत्र की साधना मत करना, मत करना। मैंने बहुत से घर देखे उजड़ते हुए, अभी मैंने कहानी सुनाई थी। और जो व्यक्ति यहाँ के रहने वाले हैं और अच्छी तरह से जानते होंगे कि वो कैसे मरे, उनके नाक में से खून आना शुरू हो गया था। तीसरे नेत्र की साधना से वो मरे, भ्रष्ट हो गया। ताजा ताजा नाम लेके आए थे, ताजा ताजा शक्ति थी, घनी थी, और उसको कॉन्सेंट्रेट कर दिया तीसरे नेत्र पर। शौक था, शौक शौक में मारे गए। मैंने समझाया उन्हें, थोड़ी ही दूर मेरा आवास था, वो करीब मुझे मिलते ही रहते थे। मैंने रोका कि मत करो ये, नहीं माने, गुरु आज्ञा है। मैंने कहा फिर आपकी इच्छा है, फिर करो। ये जो तीसरे नेत्र के साथ पंगा ले रहे हैं ना केंद्र वाले, ये जानते नहीं तीसरा नेत्र कितना खतरनाक है। असल में इनसे लिखवा लेना चाहिए कि हम ये साधना शुरू कर रहे हैं, अगर कुछ हो गया you are responsible for that, तो ये लिख के नहीं देंगे, क्योंकि इन्होंने साधना कभी की नहीं। ये डरेंगे, ये कपेंगे। अब ये पीएलआर करने वालों से मैं कहता हूं, तुम ही बता दो तुम पिछले जन्म में कौन थे, दूसरों के जन्म तो बाद में बता लेना, तो मुझसे भागने लगे हैं, ये मेरे करीब नहीं आते। जिस राह में गुजरता हूं उस राह से परे होके गुजरते हैं। अभी तो मैंने बारह वर्ष से कहीं जाना ही छोड़ दिया। मैं पहले की बात बताता हूं। ये पीएलआर वाले, ये रेकी वाले, ये हीलिंग वाले, ये मेरे पास ही आते हैं भ्रष्ट होके। फिर कहते बाबा किसी तरह ठीक कर दो। और देखिए इनका परोपकार करने का भीतर की मंशा। एक डॉक्टर, मैंने आपको पहले भी बताया था, मध्य प्रदेश के है, उसके नाक से खून आया, बहुत खून आया, बड़ी कोठी थी, सब जगह खून ही खून, खून ही खून। मेरे पास फोन आया उसका। एक बात को ध्यान में रखना, मेरे जितने फॉलोअर्स हैं उनमें से मैं गिनती चुनती को ही जानता हूँ, नाम से और शक्ल से, ये सत्य है। तो उनका फोन आया, बाबा ऐसे है, मेरी सब्सक्राइबर थी, मुझे सुनते थे। मैंने कहा साधना साधना ये करते हैं। मुझे समझा आ गया कि झगड़ा क्या है, क्या है कारण। मैं, मैं एंटी डॉट दे के उसका फोन बंद कर दिया। रुक गई, ठीक हो गई, काफी दिन तक ठीक रही। फिर बोली बाबा मेरा जी करता है मैं किसी को ठीक कर दूं रेकी के द्वारा। मैंने कहा फिर तो खून शुरू हो जाए तो मेरे पास ना आना। लेकिन फिर भीतर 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 शुरू रखा काम, और बार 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 मेरे पास संदेश आते रहे, बाबा आज फिर खून शुरू हो गया। मैं तो जानता था कि कोई पंगा लिया होगा। दूसरों की इमदाद करने वालों पहले अपनी इमदाद तो कर लो। फूल अगर कली बनकर सुगंध को इकट्ठा नहीं करती तो याद रखना फिर वो बांट भी ना पाएगी। पहले कली को स्वार्थी होना पड़ेगा, पहले कली को स्वार्थ होके सुगंध जोड़नी होगी, इसलिए कली का मुखड़ा बंद होता है। वह भीतर ही भीतर सुगंध को जोड़ती है, इकट्ठा करती है। बिल्कुल इसी तरह तुम इकट्ठा करना, अपने आप तक पहुंचने के लिए प्रयास करना। और जब तुम पहुंच जाओ, जब कली इकट्ठा कर लेती है, इतनी सुगंधी इकट्ठा कर लेती है कि भीतर समाती नहीं, तो वह सुगंध ही प्रेशर से कली का मुखड़ा खोल देती है पंखुड़ियों को, और फूल बन जाता है। तुम इसकी फिक्र मत करना कि हमने बांटना है, वो तो जब इतना इकट्ठा हो जाएगा तो खुद ही कली फूल बन जाएगा, खुद ही बटना शुरू हो जाएगा। मैंने कितनी बार कहा है, जब गागर भर जाती है और एक बूंद और समाने को बाकी नहीं रहती, तो फिर वो क्या होता है, फिर बिखरा करती है। बिखेरने की चेष्टा मत करना।
इन लोक हितार्थ लोगों ने दूसरों के कल्याणार्थ, अभी खुद का कल्याण नहीं हुआ है, संस्थाएँ खोल रखी हैं, एनजीओस, खुद का कल्याण नहीं हुआ। ऐसा ही तुम्हारे साथ होगा। अगर तुम खुद पहुँचने से पहले बांटना शुरू कर दोगे तो तुम्हारे पास बांटने को कुछ है ही नहीं, ये ध्यान में रखना। ज्यादा चतुर बनने की चेष्टा मत करो। जिसने देख लिया वो मुकाम, उससे ज्यादा चतुराई तुम्हारे पास नहीं होगी। इसलिए बाबा कहते हैं, सहस सियाणपा लख होवे ताई न चले नाल। उस परमात्मा के आगे तुम्हारी हजारों लाखों सियाणपे बेकार हो जाती हैं, क्योंकि वह तुम्हारा क्रिएटर है। उसको पता है तुम्हारे ऊपर मिट्टी कौन सी लगी है, उसको पता है कैसा पानी भरता है, कैसी हवा लगाई है, कौन कौन से पदार्थों के कौन कौन से तत्वों के गुण इसके भीतर मैंने लगाए। तो उससे चालाकी करने की चेष्टा मत करना, और तुम उसी से चालाकी करते हो और तुम्हारा मन, तुम्हें नींद कैसे आ जाती है मुझे यह समझ नहीं आती। लोगों को गुमराह करके, करोड़ों लोगों को गुमराह करके तुम्हें नींद कैसे आ जाती है? लेकिन नींद आती नहीं। काश तुम बांटना बंद कर देते, बिना कमाए बांटना बंद कर देते, तो फिर जो तुम्हें नींद आती उसकी गहनता बड़ी विशाल होती, उसकी क्वालिटी सराहनीय होती, उसमें तुम्हारे रोम रोम को, तंतु तंतु को विश्राम मिलता। तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम सो भी ठीक नहीं पाते। दूसरों की नींद को खराब करने वाले लोग अपने आप को ब्रह्म ज्ञानी कहलाने से कोई गुरेज नहीं करते। अब मैंने देखा दो व्यक्ति बड़ाई कर रहे थे एक दूसरे की, एक दूसरे की क्या खुद की बड़ाई कर रहे थे। एक संत बोला कि Baba Ji मैं तो ढाई बजे उठ जाता हूँ। दूसरे बोले कि मैं तो साढ़े बारह ही उठ जाता हूँ।
कमाल हो गई। तुम साढ़े बारह बजे उठ के लोगों की नींद को खराब करते हो, ये पुण्य है या पाप? बामुश्किल आज के कलयुग के जमाने में बामुश्किल लोगों को गोली नींद की खा के नींद आती है, और तुम सुबह साढ़े बारह बजे, अभी सोने का वक्त नहीं हुआ लोगों को, उनको जगा दोगे, या पुण्य है या पाप है। मैं कॉलेज में पढ़ता था, मेडिकल में, अपनी बोतियां बांध लेता रस्सी से, वो ऊपर एक छत के साथ चिपकाई हुई थी कड़ी, उसमें फंसा देता, पढ़ता रहता। अब नींद तो आएगी, स्वभाव है, शरीर को नींद आती तो झटका लगता, झटका लगता तो बोदियां तगड़े से बंधी होती तो दर्द होता, दर्द होता, उस दर्द के कारण आंख खुल जाती। पास ही पानी होता, आंखों में पानी मारता, फिर पढ़ना शुरू कर देता। ये जबरदस्ती थी। मेरे एक मित्र ने कहा कि एंटी स्लीप की गोली आती है, वो तुम टेबलेट्स बाजार से ले आओ, वो खा लिया करो, नींद नहीं आएगी। उस व्यक्ति ने मेरे जीवन की नैया बदल दी, उसकी धारा बदल दी, उसने दिशा पलट दी। मैं उस केमिस्ट की दुकान पे गया, मैंने कहा भाई एंटी स्लीप की गोली मिल जाएगी तुम्हें? कहता हाँ मिल जाएगी, क्या करनी है पंडित जी आपने? मुझे वो जानता था, मेरी गली के भीतर ही उसका घर था, आगे जाकर। क्या करना है? मैंने कहा मैं मेडिकल की पढ़ाई थोड़ी मुश्किल है, रात भर जागना भी पड़ता है, उसके लिए नींद ना आए इस कारण से चाहिए। तो शब्द आज भी मेरे कानों में गूंजते हैं। उसने मुझे कहा कि परमात्मा उल्लू का पट्टा है जिसने रात बनाई, तुम कुदरत के हिसाब से क्यों नहीं चलते? वो दिन मैं कभी जागा नहीं, जगता जब आंख खुल जाती और मैं पाता इतना फ्रेश, जो रात भर जाग के नहीं दिमाग में आ सका, वो सुबह उठ के जो मैं याद करता एक बार, आज तक भी मुझे याद है।
और ये गोलियाँ खाने वाले रट्टाफिकेशन करते हैं, इन्हें सारी उम्र याद नहीं रहता, अगले साल भूल जाते हैं हमने क्या क्या याद किया था। परमात्मा उल्लू का पट्टा है, तुम साढ़े बारह बजे क्यों जागते हो, क्यों लोगों को खराब कर रहे हो? मैं ऐसे ही नहीं बोलता, मैं बोलने की कोई आपसे कीमत नहीं लेता, मैं कोई शिविर में नहीं बोल रहा हूं, मैं घर के एकांत कमरे में बैठा बोल रहा हूं, आनंद से, अहोभाव से ग्रसित। मैं कहता हूं परमात्मा उल्लू का पट्टा है। तुम अगर जग गए हो माना, तुम्हें नींद नहीं आती तो दूसरों की नींद क्यों खराब करते हो? उन्हें तो नींद आती है ना भाई। इस पंच तत्वों के पुतले को तुम रोज कहते हो, ये लोग रोज कहते हैं ये पंच तत्वों का पुतला तो चला जाएगा, हमारे पास तो वक्त थोड़ा ही है। तो लोगों के पास ही पटे लिखे हुए हैं, तुम्हारे पास तो वक्त थोड़ा है तो लोगों के पास पटे लिखे हुए हैं, सबके पास वक्त थोड़ा है। रात को साढ़े बारह बजे, दो बजे, एक बजे लोगों को जगा लेना, जमावड़ा इकट्ठा कर लेना, इनके ऊपर कानूनी शिकंजा कसना चाहिए। ये लोग जेल की सलाखों के पीछे होने चाहिए, जो सारी सभ्यता को गलत दिशा देते हैं, और ये गलत दिशा आगे आगे जाके क्या मोड़ लेगी उसका कोई पता नहीं। देखिए आज क्या क्या मोड़ ले लिए। विष्णु जी शयन शैया पे पड़े हैं, आह क्या बात है। लक्ष्मी जी उल्लू के ऊपर बैठी हैं, शाबाश। शीतला माता गधे के ऊपर बैठे, और ढाई टन के गणेश डेढ़ किलो के चूहे पे बैठे, मलीदा ना निकल जाएगा उसका। मतलब कहने का इन्होंने तुम्हारा दिमाग का मलीदा निकाल दिया है। और फिर ये जो बोलते हैं तुम स्वीकार कर लेते हो क्योंकि है ही नहीं। होता तो समझ आती, होता तो तर्क करते। और जिस मुल्क में तर्क की क्षमता खो गई वह मुल्क मर गया। अगर किसी मुल्क को मारना हो तो उसके ऊपर बम मत गिराना, उसकी सोचन शक्ति को छीन लेना, उसकी तार्किक शक्ति को छीन लेना, बस वो मर गया, वो जीते जी मर गया। यही किया है तुम्हारे संतों ने, तुम्हारी तार्किक शक्ति को छीन लिया है।
जैसे ही नाद शुरू हो गया, उसकी मीठी मीठी मधुर झंकार वो खींचेगी तुम्हारे तीसरे नेत्र तक, सहज, स्वाभाविक। इसे ही कबीर कहते हैं सहज समाधि वाली। अपने आप खींचेगी तो डरना मत, जानबूझकर तुम ध्यान को कॉन्सेंट्रेट तीसरे नेत्र पे करना मत। ये दोनों बातों में बड़ा फर्क है, तुम समझने से चूक गए। वह तो स्वाभाविक प्रक्रिया है। जैसे ही तीसरे नेत्र का चुंबक अनाहत नाद की इस झंकार को खींचेगा, वह स्वाभाविक प्रक्रिया। और जैसे ही तुम किसी योग केंद्र के कहने से, आध्यात्मिक योग केंद्र के कहने से तीसरे नेत्र पर ध्यान एकत्रित करोगे, वह तुम्हारी प्रक्रिया है, यह सहज नहीं। अनाहत नाद वाली सहज है। तुम देखना, तुम कोशिश करोगे हटाने की, हटेगा नहीं। नाद को बंद करके दिखा दो। परमात्मा की कोई भी चीज ऐसे बंद नहीं होती। जिसके नाद शुरू हो गया है और बंद करके दिखा दे। चौबीसों घंटे तुम सो जाते हो, वह नहीं सोता। क्यों? खुसरो पाती प्रेम की बिरला बांचे कोय। खुसरो पाती प्रेम की, प्रेम की पाती कोई बिरला ही बांचता है। बिरला बांचे कोय, वेद पुराण पोथी पढ़े। वेद पुराण पोथी पढ़े, प्रेम बिना का होए। एक पोथी भीतर पड़ी जाती है हर वक्त, वह प्रेम की पोथी है, वह सदा जगती है। तुम सोते हो, वह नहीं सोती। प्रेम की पोथी तुम्हारे भीतर लगातार पड़ी जा रही है। प्रेम कभी सोता नहीं, तुम्हारा तन सो जाता है, प्रेम जगता रहता है। उसे ही बाती कहा, जागत जो दिन रैन, जो रात को भी जागती है, दिन को भी जागती है। उसको पहचानने की बात थी जो कृष्ण कहते हैं, रात को मेरा योगी जागता है।
दुनिया सो जाती है। जब संसारी सोता है तो हे अर्जुन, मेरा योगी जागता है। अर्थ क्या है? बहुत से अर्थ किए लोगों ने, बात उस तत्व की है। योगी कौन? जिसने योग साध लिया आत्मा और परमात्मा का, अपना आपा देख लिया और देख लिया कि मैं और ब्रह्म, अहम ब्रह्मास्मि एक हैं। इसे ही वेदांत कहते हैं। खुसरो पाती प्रेम की बिरला बांचे को है, वेद पुराण पोथी पढ़े प्रेम बिना का होए। कुछ होता है प्रेम के बिना? कुछ नहीं होता। तुम इन लोगों को बोलते देख रहे हो, इनसे प्रेम की कोई खुशबू ना आएगी, इनकी बोली में मिठास ना होगा। और संत जब बोलेगा उसकी बोली के साथ शहद की मिठास चिपकती हुई तुम्हारे प्राणों को उंडेल देगी, अपने रंग में रंग लेगी। लाली मेरे लाल की जित देखूं तित लाल, लाली खोजन मैं गई मैं भी हो गई लाल। तुम अगर ऐसे व्यक्तियों के संग में उनके शब्दों को सुनोगे तो तुम भी लाल हो जाओगे, तुम भी प्रेम से जगमग कर उठोगे, तुम्हारे प्राण भी तृप्त हो जाएंगे उस प्रेम को पीकर। कौन है जो प्रेम को पीकर तृप्त नहीं हुआ? जो भी तृप्त हुआ है प्रेम को पीकर ही तृप्त हुआ है। और अगर तुम प्रेम से तृप्त नहीं हुए तो समझ लेना वो प्रेम नहीं था, प्रेम का धोखा था, वह वासना थी। अक्सर लोग प्रेम वासना को ही समझ लेते हैं। मैं निशानी बताता हूं तुम्हें, लक्षण बताता हूं। अगर तुम वास्तव में प्रेम हुआ है तो तुम्हारी आत्मा का कोना कोना तृप्त हो जाएगा। बस पी लिया जो पीना था, बस जी लिया जो जीना था। जिसको प्रेम हुआ उसके लक्षण है, वह तृप्त हो जाएगा और उसकी आवाज में एक तृप्ति की फुहार बाहर उठेगी झरनों की तरह। यह जो अनाहत नाद के प्रेम के स्वर हैं, ये प्रेम के तल से आते हैं। उस प्रेम के तल से आई हुई यह पुकार, यह परमात्मा की पुकार है। वो परमात्मा तुम्हें पुकारता है कि आ जाओ।
कितना वक्त बीता बिछड़े हुए। आपको हमसे बिछड़े हुए एक जमाना बीत गया, आपको हमसे बिछड़े हुए एक जमाना बीत गया। एक जमाने से तुम इधर उधर भटक रहे हो, अपने सही मकाम में प्रवेश नहीं करते। यही उलझन है, यही मांग है, यही तड़पन है, यही भटकन है। तुमको तुम्हारा अस्तित्व, तुम्हें तुम्हारा मुकाम पुकारता है। और तुम देखना अनाहत की नाद जिसको भी छिड़ गई है, लगातार पुकारता है, लगातार, निरंतर, विदाउट एनी गैप, ना दिन ना रात। जैसे वो दिया जलता है दिन भर रात, ऐसे ही ये पुकार उठती है दिन भर रात, क्योंकि उस दिए से ही ये पुकार उठता है। वो तुमको बुला रहा है, आ जाओ हमारी बाहों में, हम आस लगाए बैठे हैं, तुम वादा करके भूल गए। और जब यो अनाहत नाद जगेगा तो तीसरा नेत्र चुंबक है, वो उसको खींचेगा। यह सहज प्रक्रिया है। जो तुम पालथी मार के बैठ जाओगे, अपने ध्यान को कॉन्सेंट्रेट करोगे तीसरे नेत्र पर बलपूर्वक, मैं उसको रोकता हूं, सावधान, फट जाएगा, भ्रष्ट हो जाएगा, और तुम उस मास्टर जी की तरह परमात्मा को तो ना पा सकोगे, मृत्यु को पा जाओगे। बस यही मेरा उपदेश है, आदेश नहीं। करो अपने मन की मर्जी, उपदेश है, प्यार से उमड़ा हुआ, उपजा हुआ कि इधर मत जाना। तीसरे नेत्र को जगाने का भरपूर प्रयास करना, वह कैसे जगेगा? क्रिया योग करना, दबा के करना, उससे मस्ती आएगी। जरा करके तो देखो। नाक से श्वास खींचो, मुंह से श्वास छोड़ो, लंबा श्वास खींचो, लंबा श्वास छोड़ो। लाख प्राणायाम तुमने किए हैं, वो भी करते रहो, मैं नहीं रोकता। लाख आसन तुम कर रहे हो, करो।
बस्ती धोती नेति न्योली बजरोली तुम कुछ भी करते रहो, मैं जरा भी नहीं रोकता। शीर्षासन करो, उत्तान पाद करो, हलासन करो, चक्रासन करो, मयूरासन करो, कुछ करो, मैं नहीं रोकता। लेकिन मैं कहता हूं क्रिया योग करो। जब तुम क्रिया योग की मस्ती से भर जाओगे, लिपट जाओगे उसके शहद से, वो मिठास तुमने बाकी सब कुछ नहीं करने देगा। बस फिर तुम इसके योग्य ही रह जाओगे, ये मैं जानता हूं। एक बार शुरू कर लिया, फिर मैं अच्छी तरह से जानता हूं कि अंजाम क्या होगा। आगाज कर लो, अंजाम मैं अच्छी तरह जानता हूं, सब छोड़ दोगे तुम, इसका रस ही ऐसा है। तो आप अच्छी तरह से समझ गए होगे। अनाहत नाद का जो मिठास उठता है उसे खींच लेता है तीसरा नेत्र सहज रूप से। यह सहज प्रक्रिया है, प्राकृतिक। उसको होने देना, उसमें बाधा मत बनना और जबरदस्ती ध्यान को उधर केंद्रित मत करना। अब दोनों का फर्क समझ आ गया? तुम नाहक ही डर रहे हो। मैं तुम्हें रोकता हूं बलपूर्वक ध्यान को वहां केंद्रित करने के लिए। जो लोग दो-दो घंटे तक लग-, लगातार वहां पर ध्यान लगाए हुए बैठे रहते हैं एक टक, वह तो भ्रष्ट होगा ही होगा। उनका ठिकाना तो या डॉक्टर के या पागल खाने में या घर के बेड पे। विकृत होगा ही होगा दिमाग उनका, क्योंकि वह प्रकृति से विपरीत चले। यह अभ्यास मत करना, मैं तुम्हें बार बार सावधान करता हूं, इसमें मेरा कोई स्वार्थ नहीं। इसलिए कृपा करके अनाहत नाद जो परमात्मा ने पैदा किया है, तुम उसे पैदा भी नहीं कर सकते। तुम उपाय मात्र कर सकते हो। हमारे ध्यान में आया है कि क्रिया योग से वो पैदा हो जाता है। तुम कोशिश करो, क्रिया योग से वो पैदा हो जाएगा, हो सकता है, बहुतों के हुआ है। जब वो पैदा होगा तो तुम पाओगे कि वह अखंड आवाज, अनस्ट्रक्टेड साउंड, नेवर स्टॉप, कभी नहीं रुकते, निरंतर धारा प्रवाह अखंड, वह चलती ही रहती है।
वह तीसरे नेत्र की तरफ मुड़ेगी और तीसरा नेत्र उसको पी जाएगा। वह एक शक्ति है जो प्रेम से उत्पन्न हुई है और प्रेम का ही रूप है। वह प्रेम पी जाएगा तुम्हारा तीसरा नेत्र, ऐसे खुलेगा तीसरा नेत्र। तुम्हारा नीरस ध्यान, ये पंक्तियां मैंने अभी खुसरो की बोली कि प्रेम के बिना तुम्हारे सब पोथे बेकार। तुम्हारा नीरस ध्यान जो तुम लगाते हो नीरस है, वह ना खोल पाएगा। प्रेम के बिना यह नहीं खुलता, यह खुलता है प्रेम से। और यह जो अनाहत नाद की आवाज आती है, यह भी आती है प्रेम से, यही खोल पाएगी इसको। तो इसको खींचने दो। सबसे सुंदर साधना है जो, इसमें करना भी कुछ नहीं पड़ता। इसे ही मैं परमात्मा की कृपा कहता हूं। इसलिए सबसे पहली मेरी जो video आई थी वो अनाहत नाद पर आई थी। तो मैं जानता था सबसे सहज मार्ग और सबसे आसान रास्ता यही, परमात्मा जगाएगा अपनी पुकार को और उस पुकार को, प्रेम की पुकार को पी जाएगा तुम्हारा तीसरा नेत्र। बस हो गया, जो तुम्हारी इच्छा थी तुम्हें मुकाम मिल गया। कितना भी वक्त लगे तुम इस आनंद के रस को छोड़ना मत। वेल जद भी मिली ये फर तो, वेल जद भी मिली ये फर्जां तो, तेरे मुख दी किताब ले बैठा। इस रस को तीसरे नेत्र को पी लेने दो। जब भी तुम्हारे पास खाली वक्त हो, दुकान पर ग्राहक हैं उनको भुगताओ, और जब खाली वक्त आए तो अपने रस को पियो जो भीतर से जग रहा है, क्योंकि अनाहत नाद कभी बंद नहीं होता। तुम सो, वह चलता रहेगा। जब तुम्हें प्रेम हो जाएगा तो तुम लोगों को रात को जगाओगे नहीं।
वरना परमात्मा से प्रार्थना करोगे कि रात को बढ़ा दो, लोगों की नींद खराब नहीं करोगे। कमाल है, इन्हें खुद नींद नहीं आती और ये लोगों को जगाए जाते हैं। इनको इंसोम्निया की बीमारी है और ये लोगों को इंसोम्निया की बीमारी से पीड़ित करना चाहते हैं। जब उलट पुलट व्यवस्था आप करोगे प्रकृति से तो इनकी भी प्रकृति अस्त व्यस्त हो जाएगी। ऐसे ही उपदेश देते हैं। प्रेमी परमात्मा से प्रार्थना करता है कि रात को थोड़ा सा बढ़ा दे। ये ईर्ष्यालु लोग हैं, परमात्मा ने इनकी नींद छीन ली है क्योंकि कर्म ही ऐसे हैं, और ये ईर्ष्या करते हैं। ये कैसे सैं सैं करके सोए हुए हैं, इनको कोई तरकीब ऐसी लड़ाओ कि ये जागें। इन हरामियों को, ये पड़े हैं, इनको भी जगाओ। लेकिन प्रेमी नहीं कहता। प्रेमी तो रात को लंबी करने की गुहार लगाता है। तेरा किसी चांदा साडा मुक जांदा चावे, अज दी जे रात दिंदा थोड़ी जी वधावे। तेरा किसी जांदा साडा लथ जांदा चावे, अज दी जे रात दिंदा थोड़ी जी वधावे। तेथों ऐनी जेही, तेथों ऐनी जेही होई ना दलेरी, रब्बा वे तेरी रात मुक गई, गल मुकी ना सजन नाल मेरी। रब्बा वे तेरी रात मुक गई। की करनी हो की करनी खुदाई असां तेरी, की करनी की करनी खुदाई असां तेरी। रब्बा वे तेरी रात मुक गई, गल मुक्की ना सजन नाल मेरी।
रब्बा वे तेरी रात मुक गई। कृष्ण कहते हैं कि जब संसार सोता है तो मेरा योगी जागता है। इसका अर्थ दूर तो ने फिर गलत लगा लिया। सोता योगी भी है। अब समझना ध्यान से, दो हर्फ की बात थी, उलझा लिया। सोता योगी भी है और सोते तुम भी हो, लेकिन योगी का शरीर सोता है, योगी जागता रहता है। योगी ने वो तत्व छीन खो लिया, वो तत्व जान लिया जो सोता नहीं, और तुमने वो तत्व जाना नहीं जो सोता नहीं। बस यही मतलब था कृष्ण। मेरा योगी रात को जागता है। संसारिक लोग जब सोते हैं तो संसारिक लोगों का शरीर भी सोता है और संसारिक लोगों का अंतःकरण भी सोता है, क्योंकि उन्होंने खुद का स्वयं पहचाना है। शरीर तो योगी का भी सोता है। इस गलत फहमी में मत रहना। अगर कोई व्यक्ति सोएगा नहीं तो पागल हो जाएगा। इसके अर्थ लोगों ने गलत लगा लिए, तथा कथित पाखंडियों ने, तथा कथित पहुँचने वालों का दावा करने वालों ने। लेकिन अर्थ तो यह था कि शरीर तो योगी का भी सोता है, भूख तो योगी को भी लगेगी। तुम प्रकृति से उल्ट करने का सदा ही प्रयास करते हो। तुम कहते हो भूख न लगे, क्यों न लगे भाई? भूख लगे जब खाने को परमात्मा ने भोजन बनाया, भूख लगे और भूख को बुझा लो, थोड़ा खा लो, सिंपल खा लो, सुपच्य खा लो, भूख तो लगेगी। जब संसार सोता है तो मेरा योगी जागता है। मेरा योगी जागता है, इसका अर्थ है मैं वो तत्व जो सदा ही साक्षी रहता हूँ, मैं जागता हूँ। और उस योगी ने जान लिया है कि मैं, मैं वो तत्व हूँ। अहम ब्रह्मास्मि मिल गया उसे, मैं मिल गया, मैं कभी सोता नहीं। और योगी ने मुझे पहचान लिया है कि उसका अंतस्तत्व मैं ही हूँ। अब थोड़ा समझने में आपके समझ से बाहर हो सकती है बात, लेकिन बार बार सुनना मेरी इस आखिरी बात को।
कृष्ण कहते हैं मेरा योगी जागता है, तो तुम समझ लेते हो कि शरीर से जागता है। नहीं, वो ये नहीं कहता। कृष्ण कहते हैं कि योगी का शरीर भी सोता है, लेकिन वह उस निरंतर जागने वाले तत्व को खोज लिए जो मैं हूं। मैं कभी सोता नहीं। क्यों? क्योंकि मैं सो जाऊं तो साक्षित्व नष्ट हो जाए। परमात्मा अगर एक क्षण को भी पलक झपक ले तो एक दूसरे ग्रह नक्षत्र तारों में टकरा कर चूर चूर हो जाएगा, प्रलय उसी वक्त हो जाएगी। परमात्मा सोता नहीं एक पल के लिए, और योगी ये जान लेता है कि मैं वो तत्व हूं जो सोता नहीं। कहां ये बात और कहां वो बात है। संसारिक सोता है, संसारिक का भी शरीर सोता है और योगी का भी शरीर सोता है, ये दोनों बराबर। लेकिन संसारिक जानता नहीं कि मैं वो तत्व हूं भीतर से जो कभी सोता नहीं, और योगी जान लेता है कि मैं भीतर से वो तत्व हूं जो कभी सोता नहीं, जो जागता ही रहता है। ये फर्क था। समझाने वालों ने, तुम्हारी गीता समझाने वालों ने इसका अनर्थ कर लिया। योगी का भी शरीर सोता है, तुम्हारा भी शरीर सोता है। संसारिक का आत्मा जगता नहीं, योगी का आत्मा जगता है। बस इसका यही फर्क है। रब्बा वे तेरी रात मुक गई, गल मुक्की ना सजन नाल मेरी। रब्बा वे तेरी रात मुक गई। धन्यवाद।